John Abraham का एक बयान इस समय सुर्खियां बटोर रहा है। John Abraham ने रणवीर अलाहाबादिया के पॉडकास्ट में ये कहा कि हमारे देश में औरतें, बच्चे और जानवर, ये तीनों लोग सुरक्षित नहीं हैं। साथ ही उन्होंने ये भी कहा कि मेरा देश महान है कहने से महान नहीं हो जाता, हमें उसकी कमियां भी जाननी होती हैं और क्योंकि मैं इंडिया से प्यार करता हूं इसलिए मैं उसे क्रिटिसाइज भी करूंगा। दोस्तों, बहुत सारे लोग ये कहते हैं कि हमारे देश में महिलाएं वाकई सुरक्षित नहीं हैं। कई ऐसे शहर हैं जहां रात के वक्त, शाम के वक्त महिलाएं अकेली निकल नहीं सकती, बच्चों के साथ भी गलत काम हो जाते हैं और जानवरों को लेकर भी हाहाकार मचा रहता है। जो स्ट्रे एनिमल हैं, स्ट्रे डॉग्स हैं, स्ट्रे कैट्स हैं, उनको लेकर काफ़ी लोग आवाज़ उठाते हैं कि उनके साथ गलत किया जाता है। मैं आपसे जानना चाहता हूं कि क्या आप John Abraham की इस बात से सहमत हैं? हालांकि John Abraham ने जब ये बयान दिया तो वो अपनी फिल्म वेदा को प्रमोट कर रहे थे, उसके लिए इंटरव्यू था। लेकिन लोगों का ये भी कहना है कि क्या जॉन ने ये बयान हाल ही में कोलकाता में हुई उस डॉक्टर की हत्या से उसको उस पर रिएक्शन देते हुए दिया है? क्योंकि जब जॉन ने ये कहा कि औरतें सुरक्षित नहीं हैं, बच्चे सुरक्षित नहीं हैं, जानवर सुरक्षित नहीं हैं, तो सबसे पहले लोगों के जहन में वही केस आया, क्योंकि इस समय वो केस हर जगह चर्चा का विषय बना हुआ है। लेकिन दोस्तों, अगर आप गौर करके देखें तो हमारे देश में समय समय पर ऐसे मामले सामने आते रहते हैं और ऐसा नहीं कि कोलकाता वाले केस के बाद कोई कांड ना हुआ हो इस देश में महिलाओं के साथ। वो खबरें भी आपको जब तक अखबारों में दिख जाएंगी। तो जॉन ने जो स्टेटमेंट दी है कि हमारे देश में औरतें, बच्चे और जानवर सुरक्षित नहीं हैं, इससे आप कहां तक सहमत हैं, ये आप लिखकर बताइए। जॉन ने सीधे तौर पर यह कहा कि आप मुझसे किसी भी बात पर बहस कर सकते हैं, लेकिन आप मुझसे इस बात पर बहस नहीं कर सकते कि हमारे देश में महिलाएं, बच्चे और जानवर सुरक्षित हैं। उन्होंने कहा कि मैं इनके लिए आवाज़ उठाता रहा हूं और मेरी हमेशा से इन तीनों को लेकर चिंता रही है। तो क्या आपको भी अपने आसपास का भारत देखने के बाद ये लगता है कि हमारे देश में बच्चे, महिलाएं और जानवर सुरक्षित नहीं हैं? क्या सोचते हैं आप? जल्दी से जो कमेंट सेक्शन है उसमें लिखकर हमें भी बताइए।